नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Line Organisation की। Line Organisation आपका दोस्तों किस तरह का रहता है? Line Organisation जो है उसके अंदर हम लोग ये बेसिक चेक करते हैं कि आपके पास किस तरह से प्रोडक्शन आपका कंटिन्यूस चलता रहता है। टॉप से आपकी जो कमांड आ रही है वो आपके पास बॉटम में किस तरह से आप ट्रांसफर होती रह, रहती है और वो आपके जो अंडर एम्प्लॉय जो वर्क कर रहे हैं वो आप फॉलो करते रहते हैं उस डायरेक्शन को। तो टॉप से लेके जो बॉटम आपके पास कंटिन्यूसली जो डायरेक्शन आ रही है उसको हम लोग बोलते हैं Line Organisation. जो Line Organisation है वो आपके पास जो स्मॉल यूनिट्स हैं, स्मॉल यूनिट्स से मीनिंग जो स्मॉल मैन्युफैक्चरिंग या कोई भी आपके पास असेंबली का स्मॉल जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके लिए आपकी Line Organisation मोस्टली यूज करते हैं हम लोग। जैसा कि आपके पास यहाँ पे फिगर में शो किया हुआ है कि जो Line Organisation है उसमें जैसे आपके पास प्रोडक्शन का मैनेजर है कि जो आपका प्रोडक्शन हो रहा है उसका एक मैनेजर है, फॉर example दिया हुआ है, हो सकता है दूसरा कोई मैनेजर है उसके अकॉर्डिंग तीसरा कोई, तो वो आपके पास जिस हिसाब से आपकी लाइन रहेगी। तो ये आपके पास प्रोडक्शन का मैनेजर है, तो प्रोडक्शन का जो मैनेजर है उसके अंडर आपके तीन फोरमैन वर्क कर रहे हैं, जैसे foreman first, foreman second, foreman third. अब जो फोरमैन एक है उसके नीचे फिर से दो वर्कर्स आपके पास काम कर रहे हैं, ऐसे दूसरे जो फोरमैन है उनके नीचे आपके दो वर्कर्स काम कर रहे हैं, ऐसे तीसरा जो फोरमैन है उसके नीचे के वर्कर। तो ये जो ग्रुप है वर्कर्स का, तो ये फोरमैन को फॉलो कर रहा है और जो फोरमैन है वो सीधा सीधा प्रोडक्शन मैनेजर। तो यानी यहाँ से आपके पास डायरेक्शन आ रही है, वो तीनों जगह पे एक डायरेक्शन आ रही है, एक डायरेक्शन से आपके पास वहां पे जो वर्कर्स हैं वो एक डायरेक्शन को फॉलो कर रहे हैं। तो टॉप से लेके बॉटम तक आपके पास जो डायरेक्शन हो रही है उस चीज को वो फॉलो कर रहे हैं, तो वो ऑर्गेनाइजेशन आपके पास Line Organisation है। ये आपके पास प्योर Line Organisation होता है क्योंकि ये सीधा सीधा आपकी जो लाइन है, जो मैन्युफैक्चरिंग की आपकी लाइन है, उस लाइन से जुड़ा रहता है। जो आपके पास असेंबली की लाइन है उस लाइन जहां से आपका प्रोडक्शन हो रहा है वहां से सीधा आपका जो जुड़े हुए हैं, तो उसको हम लोग बोलेंगे प्योर Line Organisation. तो ये नीचे इसके बारे में शो किया हुआ है दोस्तों कि it is the simple from all of organisational structure. जो बाकी सारे ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर हैं उनमें से ये सबसे सिंपल फॉर्म का ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है। इसमें क्या होता है, द लाइन ऑफ अथॉरिटी, जो लाइन अथॉरिटी है, जैसे यहाँ पे इनको अथॉरिटी है, यहाँ पे इसको अथॉरिटी है, फोरमैन को इनको अथॉरिटी है, फोरमैन को इनको अथॉरिटी है, यहाँ पे ये वर्कर्स उसको फॉलो कर रहे हैं। तो ये आपके पास जो लाइन ऑफ अथॉरिटी है, ही follows from top to bottom vertically. तो ये वर्टिकली आपके पास जो डायरेक्शन आई वो आपके पास सीधा सीधा फॉलो करते हुए चलते हैं। तो इस तरह से वर्टिकली ये सारे के सारे फॉलो करते हुए चलते हैं। इस तरह का जो ऑर्गेनाइजेशन होता है उसमें केवल एक फॉर्म की जो अथॉरिटी है वही आपके पास वो एग्जिस्ट करती है। तो इसमें कंटिन्यूअसली आपके पास एक फॉर्म की जो अथॉरिटी आ रही है वही आपकी कंटिन्यूअसली एग्जिस्ट करती जा रही है। अब कहता है कि आपके पास कुछ एडवांटेज होते हैं इसके और कुछ डिसएडवांटेज भी हैं प्योर Line Organisation के। प्योर Line Organisation का जो एडवांटेज है वो क्या है आपके पास कि इसको बहुत ही इजीली हम लोग अडॉप्ट कर सकते हैं। कहीं भी किसी भी जो भी आपके पास स्मॉल यूनिट्स हैं, स्मॉल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उसमें आपको ये अडॉप्ट करना है तो बहुत ही आसानी से इसको हम लोग अडॉप्ट कर सकते हैं।
दूसरा कहता है जो भी जिसका मैनेजर है ही हैविंग फुल अथॉरिटी, यानी उसी के पास सारी अथॉरिटी है कि वो किस तरह की आपकी डायरेक्शन दे रहा है और किस तरह से उसके फॉलोअर जो है वो उसको फॉलो। तो फॉलोअर्स से मीनिंग यहाँ पे वो लीडर नहीं है, यहाँ पे वो मैनेजर है, तो वो अपना ऑर्डर दे रहा है और उस ऑर्डर को एक तरह से एक पर्टिकुलर डायरेक्शन मान के वो नीचे, अ, कंटिन्यूअसली फ्लो करती है वर्टिकली और वो आपके पास उसी हिसाब से अपना वर्क जो है उसको करते हैं। Third point is the every employ know who is responsible. प्रत्येक जो भी एम्प्लॉय है वो जानता है कि उसकी क्या अपनी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि हर एक की अपनी एक, एक फुल फ्लैश रेस्पॉन्सिबिलिटी है। तो ये बेसिक है इसमें, क्योंकि कंटिन्यूअसली एक जगह से आपके पास वो फ्लो करती हुई आ रही है। Next point is the all activity to concern department. सारी एक्टिविटी जो भी कंसर्न डिपार्टमेंट की है that is managed by an individual. एक इंडिविजुअल इंसान, एक इंडिविजुअल मैनेजर, एक इंडिविजुअल पर्सन, फॉरमैन जो भी है वो अपनी एक्टिविटी कर रहा है कंसर्न डिपार्टमेंट की और उसी को वो नीचे, अ, जो है कंटिन्यूअसली फ्लो करवा रहा है। तो इस हिसाब से आपके पास वहां पे वर्किंग चल रही है। अब ये कहता है इसके अकॉर्डिंग कुछ डिसएडवांटेज भी बनते हैं। डिसएडवांटेज में जैसे जो लोड है, क्योंकि एक जगह से आपके पास वो अथॉरिटी आ रही है, एक जगह से आपके पास वो सारी डायरेक्शन आ रही है, तो पूरा का पूरा जो बर्डन है वो मैनेजर पे पड़ रहा है, क्योंकि कंसर्न डिपार्टमेंट का जो मैनेजर है, है he will be the, uh, all of them, तो मतलब सब कुछ उसी में से है, वो, वो ही सब कुछ है उसका। तो क्या, क्या होगा कि सारा का सारा जो लोड है, पूरा का पूरा जो लोड है वो उसके ऊपर गिरेगा। Second point is the only single communication. इसमें भी आपके पास ये सबसे बड़ा, अ, वीक पॉइंट है इसका कि केवल एक ही कम्युनिकेशन आ रही है, आपस में जो ग्रुप्स हैं उनके बीच का कोई डिस्कशन नहीं है, कोई, अ, कुछ न्यूली जो आपके पास थिंग्स हैं वो नहीं अराइज हो रही है। क्या, क्या आ रहा है, केवल ऊपर से जो कम्युनिकेशन आ रहा है उसको कंटिन्यूअसली नीचे फ्लो करवाया जा रहा है, बस यही इसमें प्रॉब्लम है। लास्ट है इसका, it is not suitable for large, large organisation. ये मैं शुरू से डिस्कस करता रहा हूं कि ये लार्ज ऑर्गेनाइजेशन जो है उनके लिए नहीं है, ये केवल स्मॉल ऑर्गेनाइजेशंस में होता है। तो इसलिए एक जगह से जो भी आई उसी को ट्रांसफर कर दिया, तो इस तरह से कई बार इसमें प्रॉब्लम होने के चांसेस भी रहते हैं। लेकिन आपके पास जो ग्रुप वाली होती हैं, जो बड़े ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें आपके पास बहुत ज्यादा आइडियाज आते हैं, तो इसमें कोई आइडियाज नहीं है, एक डायरेक्शन उसी, उसी को कंटिन्यू फॉलो करते रहो। थैंक यू दोस्तों।